हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं कविता, मेरे Kavita Talk Vlogs चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम आपको ले चलते हैं seelampur, जहां से हम कपड़ा लाते हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। रास्ते का वीडियो तो नहीं शूट किया, डायरेक्ट आपको हम seelampur में ही दिखा रहे हैं। तो seelampur पहुंच चुके हैं। यहाँ पे आप अपनी गाड़ी पार्किंग में भी लगा सकते हो। वैसे रोड साइड खड़ी करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि पुलिस वाले उठा लेते हैं, तो इसलिए पार्किंग में आप लगा सकते हो। अगर आप तीन घंटे से पहले आते हो तो आपको पचास रुपये देने, अगर आप तीन घंटे के बाद आते हो फिर शाम तक आपको सौ रुपये देने पड़ेंगे। लेकिन आपकी गाड़ी सेफ है अगर गाड़ी से आ रहे। वैसे आप मेट्रो से भी आ सकते हो, ये भी बहुत अच्छा है। तो हम गाड़ी से ही आए थे क्योंकि फिर कपड़ा ज़्यादा हो जाता है तो बहुत प्रॉब्लम आती है उसे ले जाने में, ठीक है। और ये है मार्केट पूरी, यहाँ से आपको बहुत सारी शॉप मिलेंगी। जैसे आप देख रहे हो रास्ते में हर कोई शॉप मिलेगी, लेकिन, लेकिन आपको कुछ कि, किसी ऐसी शॉप पे जाना है जहाँ पे जो पूरा मटेरियल है वो आपको एक ही शॉप पे मिल जाए और बिल्कुल सही रेट पे मिले। क्योंकि कुछ शॉप यहाँ पे ऐसी भी हैं जो आपकी, जो आपके लोकल में शॉप है उसी का रेट पे आपको कपड़ा देंगे। लेकिन हमारी वहाँ पे एक दो पहचान वाली शॉप है जिनसे हम fabric लाते हैं। काफ़ी अच्छा fabric होता है। और जो भी मैं कपड़े लेके आई हूँ इन सब के वीडियोज़ मेरे चैनल पे आपको मिलेंगे, तो उसमें मुझे दिखाने की ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी जो fabric मैं लेके आई हूँ मैं किसी दिन उनका वीडियो बना दूँगी, आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पे सारा जॉर्जेट है, प्रिंटेड जॉर्जेट है, कुछ प्लेन जॉर्जेट है, सैंटून है, साटन है, जैसे आप देख सकते हो। तो मैंने क्या किया कि जैसे मैंने जॉर्जेट लिया, साटन लिया, दो मैंने लहंगे के कपड़े लिए। मैं एक, मैंने भी अपना सीक्वेंस का लहंगा बनाया था तो दो ने मेरे से और मंगवाया था। तो अब की बार मैंने नेवी ब्लू में लिया है, जैसे मेरा वाइन कलर था तो मुझे सेम पैटर्न में मिल गया था। एक मैंने ब्लैक में लिया है जो भी किसी ने मंगवाया है, क्योंकि कपड़ा बहुत महंगा होता है वो, तो जो मंगवाते हैं मैं उन्हीं के लिए लेके जाती हूँ, तो इसीलिए जो महंगा कपड़ा होता है वो मैं ऑर्डर पे ही लेके जाती हूँ। बाकी जो प्लेन वगैरह है वो मुझे खुद भी चाहिए। और वैसे भी वहाँ पे ऑर्डर आ ही जाते हैं, जैसे किसी को ऑर्गेन्जा में बनवाना है, किसी में भी बनवाना है, तो ऐसे मेरा fabric यूज़ हो जाता है सारा। तो यहाँ पे मैं साटन भी कटवाई थी, मैंने सेंटून भी कटवाया था। मतलब दस दस मीटर से कम नहीं देते हैं ये, मतलब आप पा-, ये तो खैर हमारी जान पहचान की शॉप है तो अब ये पाँच मीटर भी काट देते हैं, बट और कोई नहीं काटेगा और कोई नहीं काट के देता है। तो मैंने कई fabric ऐसे भी कटवाए थे जो ज़्यादा महंगे थे, तो इतना नहीं ले सकते हम दस मीटर, तो जैसे पाँच मीटर कटवा लिया और उससे भी कम भी मैंने कटवाया था, ढाई मीटर तक भी मैंने कटवाया था। तो यहाँ पे मैं बस पसंद कर करके इनको देते जाते हैं ये कट करके। और इनकी नब्बे की एल होती है, मैं ये भी चीज़ आपको बता दूँ। जैसे अगर हम दस मीटर कपड़ा ले रहे हैं तो आपको नौ मीटर ही मिलेगा उसमें, क्योंकि इनकी एल है वो नब्बे की होती है। वो ये चीज़ बता देते हैं कि इसमें आपको इतना कपड़ा मिलेगा।
तो और ये कभी भी ऐसे नापते नहीं है फीता से या किसी से भी, इनकी तय होती है, ये उनको ही गिनते हैं और उसी के हिसाब से ये कपड़ा देते हैं। तो मैंने ऑर्गेन्जा में भी बहुत सारे कलर लिए हैं, जैसे देखिए ये वाला कलर भी मैंने लिया है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा जो fabric मैं लेके आई हूँ, मैं उनका वीडियो डाल दूँगी। मैं आपको ये भी आइडिया दे सकती हूँ कि कौन से fabric से हम क्या बना सकते हैं। तो मैं बहुत सारे fabric लेके आई हूँ, जॉर्जेट, ऑर्गेन्जा, लहंगे के कपड़े भी मैं लेके आई हूँ। और मैं सारे जो भी प्रिंट लेके आई हूँ ऑर्गेन्जा पे, वो सारे मैंने प्रिंटरेस्ट पे देखे थे, जिनकी आजकल सबसे ज़्यादा कुर्तियाँ वगैरह चल रही हैं। क्योंकि कभी भी अगर हम कपड़ा लेते हैं तो पहले हम उसको सर्च करते हैं कि इससे क्या हम बना सकते हैं। तो उसी तरीके से मैं कोई भी कपड़ा खरीदती हूँ, पहले मैं देखती हूँ कि इसका क्या अच्छा लगेगा, फिर मैं उस हिसाब से कलर मिलाने की कोशिश करती हूँ। तो कुछ तो डिज़ाइन मिल गए थे मेरे खुद के बताए हुए, जो मैंने फ़ोटो वगैरह देख रखे थे, कुछ नहीं मिल पाए थे। और मैंने अपने लहंगे के लिए भी यहाँ से कपड़ा ख़रीदा है, वो भी मैं आपको लहंगा दिखा दूँगी, उसका मैं वीडियो डाल दूँगी। जो मैंने नेवी ब्लू में लहंगा के लिए कपड़ा लिया था, उस उसमें जो हम पहले आए थे तो सिर्फ एक ही कलर था उसमें, वो था वाइन कलर, ठीक है। अब की बार उसमें बहुत सारे कलर थे, जैसे ग्रीन हो गया, रेड हो गया, पर्पल हो गया, बहुत सारे कलर थे अब की बार। बट मुझे और कोई कलर ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, मुझे नेवी ब्लू में और वाइन कलर में ही ये ज़्यादा, वाइन कलर नहीं था आपकी बार इनके पास। और ये इनका सेकंड फ्लोर फ्लोर तक है। तो ये देखिए, इसमें भी मतलब fabric तो आप देख ही सकते हैं, fabric को तो बस उनके ऊपर चढ़ चढ़ के हमें देखना पड़ता है, क्योंकि पैर रखने के लिए ज़मीन ही नहीं है ऊपर, तो बिल्कुल कपड़ों के ऊपर से ही हमें जो भी हम पसंद कर रहे थे ये भैया काट रहे थे, तो जितना fabric हमें लेना था उतना हम लेके, और उसके बाद मैं आपको वो शॉप भी दिखाऊंगी जहाँ से हम मतलब है वो seelampur के अंदर ही, जैसे हम बटन वगैरह लेते, मैंने बटन बनानी मशीन भी ली है, और जो हमारा सिलाई का सामान होता है वो सारी चीज़ों की वीडियो भी मैंने अलग से बनाई हुई है, इसके साथ मैंने नहीं जोड़ी है वो वीडियो, तो मैं आपको उसे अलग से डालूंगी और अलग से आप देख सकते हो। मैं पूरा गली वगैरह आपको बता दूंगी आपको कैसे जाना है। और इसके ऊपर भी मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं seelampur के ऊपर भी कि हम कपड़ा कहाँ से लाते हैं, तो आप मेरी वो वाली वीडियो भी देखिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है और चैनल पे आप पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। आप लाइक करना भूल जाते हो, कमेंट करना भूल जाते हो, ऐसा मत कर किया करो भाई, हम इतनी मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, न वीडियो ढूंढ ढूंढ के लाते हैं कि कौन सी वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगी। मेरे चैनल को खोल के देखिए, बहुत सारी वीडियो आपको यूज़फुल मिलेंगी उसमें, तो अच्छा लगे।